जब मन होता है कि बढ़िया मस्त एकदम कुरकुरा करारा सा भजिया खाऊं तो आप सीधा सीधा किचन में ही जाते हैं ना <laughs> और किचन में जाने के बाद अगर डब्बे में बेसन ना मिले, तब आप क्या करोगे? बहुत सारे तरीके हैं जिससे आप भजिया बना सकते हैं, वो भी मस्त कुरकुरा सा। तो यहाँ पे आ, मैंने जो बनाया है चने यानी अंकुरित चना से बनाया है भजिए को। आपको विश्वास नहीं होगा कि अंकुरित चना से कैसे बन सकता है। और साथ में एक चटनी जो कि यहाँ पे पुदीने और आंवले की चटनी है। तो इसे, इसके साथ ये चटनी बहुत बढ़िया अच्छा मस्त टेस्ट लेकर आ रहा था। अभी आप बोलेंगे अंकुरित चना तो हेल्दी है तो ऐसे खा लेना चाहिए। बिल्कुल खा लेना चाहिए, लेकिन कैसा है ना कि जब खाने के बाद जब बच जाता है ना तो ये भी आपको ही खाना पड़ता है। यानी कि घर में काम भी ज़्यादा करो और खाना भी तुम ही ज़्यादा खाओ। तो भाई आज तो आज का हो गया था तो मैं बोली चलो इसको ना कुछ बनाते हैं। तो इसके साथ मैंने थोड़े से चावल भिगो दिए हैं। आप चाहें तो अगर चावल भीगा हुआ ना हो तो रवा का इस्तेमाल कर सकते हैं और इनको साथ में डाल करके पीस दीजिए। और पीसने के बाद इसको बिल्कुल बारीक करके पीस लीजिएगा और कुछ इस तरह से जब ये तैयार हो जाएगा तो देख सकते हैं इसी को हमें एक बर्तन में पलट लेना है। पलटने के बाद मतलब कि थोड़े से हमें प्याज, यानी प्याज को फ्रेश कर लीजिएगा, छिलका उतार के उसे ज़रूर धो दीजिएगा। धोने के बाद ये हमारे पास एक चॉप बॉक्स है, आप चाहें तो चाकू से भी काट सकते हैं और जार में भी एक दो बार राउंड घुमाएँगे तो दरदरा सा तैयार हो जाता है। तो पहले मैंने मिर्ची प्याज को दरदरा किया, यानी इससे चॉप करके निकाल लिए। अभी अदरक, लहसुन, मिर्ची, कड़ी पत्ता, धनिया पत्ती, इन सबको भी इसी चॉप बॉक्स में दरदरा कर लेंगे। यानी बिल्कुल इतना बढ़िया सा हो जाता है ना कि थोड़े दानेदार हो जाते हैं और जब आप किसी भी चीज़ के साथ मिक्स करते हैं ना तो बहुत बढ़िया टेस्ट आता है, क्योंकि इसका एक एक बाइट जो है जब आप लेते हैं तो टुकड़ा टुकड़ा जो मुँह में आता है ना उससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। मतलब कि बिल्कुल चटनी भी नहीं करना है और खूब मोटा भी नहीं रखना है। तो पहले ये वाला पेस्ट हम यहाँ पे इसमें डाल देंगे, पेस्ट नहीं यानी दरदरा किया हुआ। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा ये दरदरा है। तो दरदरा होना यानी इतना बारीक चाकू से भी नहीं आप काट सकते हैं, मिक्सर जार में कर सकते हैं, पर धीरे धीरे आराम से करेंगे तो हो जाएगा। आधा चम्मच यहाँ पे अजवाइन ज़रूर डालिएगा और थोड़ा सा हल्दी, ये दो आइटम भजिए में बिल्कुल मिस मत कीजिएगा।
ये ना भजिए के स्वाद को बहुत बढ़ाता है। मतलब खाने के बाद तो मतलब खाने से पहले ही मुँह में पानी आ रहा, खाने के बाद आप सोच सकते हैं कि क्या होता होगा। थोड़ी सी हल्दी जो और थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक नमक तो पता ही आपको कि सबसे इम्पोर्टेंट है। उसके बाद ये प्याज और मिर्ची का जो दरदरा किया हुआ है, इन सबको अच्छे से मिला लीजिए। और मिलाने के बाद एक और चीज़ हम इसमें डाल देंगे, शिमला मिर्च है ये, लाल शिमला मिर्च पाउडर, जिससे कि भजिए का कलर भी सुंदर आता है। और बस एकदम खनखनाता हुआ तेल तैयार रखिए और फटाफट फटाफट भजिया डालना शुरू कर दीजिए। क्योंकि बनाते बनाते तो कितनी बार आपके भी मुँह में पानी आ जाएगा। ऐसा है भजिए का कुछ आ, मतलब कि कमाल। और इस तरीके से जितना कढ़ाई में आए अगर आप को उतना ही तलना आता है तो उतना ही तलिए। तो मैं तो यहाँ पे अभी जल्दीबाजी है तो एक राउंड में ढेर सारा निकाल दूँगी। मैं अपनी मेरी तरह स्टंट करने की ज़रूरत नहीं है। उंगली की मदद से ही मैं भजिए जो पहले डले रहते हैं उनको सरका देती हूँ और फटाफट उसमें बाकी डालना शुरू कर देती हूँ। थोड़ा कड़ी पत्ता ज़रूर डालिएगा, कड़ी पत्ता को धो कर पोंछ कर डालिएगा, नहीं तो छींटे पड़ने लगेंगे। और कड़ी पत्ता जब कुरकुरा हो जाए और भजिया अगर कुरकुरा साथ में हो गया तो दोनों को साथ में ही निकाल लीजिए। और ऐसा लगे कि थोड़ा और कुरकुरा करना है भजिया तो कड़ी पत्ता पहले निकाल लीजिए। चूँकि आप सब मिर्ची तो ज़रूर खाए होंगे कड़ी किसी भी भजिए के साथ, लेकिन कड़ी पत्ता नहीं खाया होगा, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है इसका। तो ऊपर से जो ये कड़ी पत्ता रहता है ना, इसको इस तरीके से ज़रूर मतलब कि डालिएगा। और डालने के बाद एक जो कुरकुरा सा कड़ी पत्ता और एक भजिया, ये तो बस जब आप मुँह में डालेंगे ना तब खा कर समझ में आएगा। तो आप इसे बनाइएगा और खा कर के हमें बताइएगा कि वाकई में कड़ी पत्ते से भजिए में जो फ्लेवर आया और कुरकुरा कड़ी पत्ता साथ में खाने के बाद जो फ्लेवर आता है, बहुत ही बेहतर होता है। मतलब एक दो बार ट्राई कीजिएगा, ना पसंद आए तो दोबारा मत खाइएगा। और अभी इसे सर्व कर लेते हैं। अब देख सकते हैं कितना बढ़िया मस्त कलर आया है। साथ में एक दो मिर्ची भी आप तल लीजिएगा और मिर्ची को ध्यान दीजिएगा, बीच से ज़रूर चीरा लगाइएगा, नहीं तो तेल में बिल्कुल ऐसे छींटे पड़ने लगेंगे तेल के। इसलिए मिर्ची हमेशा बीच से कट करके डालना है। और ये इतना मस्त कुरकुरा भजिया तैयार हुआ।
और अभी इसके साथ वो पुदीने वाली चटनी और आप इसको मतलब अपने हिसाब से अगर चाहें तो थोड़ा छोटा छोटा बना सकते हैं मतलब चौड़ा चौड़ा बनाना चाहें तो वैसे ही बना सकते हैं। तो ये लीजिए साथ में जो चटनी थी तो वैसे तो अर्जी हमारी ही रहेगी, मर्ज़ी आपकी ही रहेगी, पर ये चटनी और भजिया खाकर वाकई में अगर मज़ा आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.